स्पेशल लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएँगे तिल के लड्डू। के लिए हमें चाहिए गुड़ एक कटोरी, तिल दो कटोरी, मूंगफली एक कटोरी। अब हम एक बर्तन में पानी लेके गुड़ को पहले गला लेंगे। गुड़ को हमने गलने के लिए रख दिया है। अब हम एक बर्तन में मूंगफली को सेक लेंगे। गुड़ पिघल चुका है, ये देखिए। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मूंगफली भी सिक चुकी है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और तिल को सेक लेंगे।
फ्रेंड्स, तिल को भूनते भूनते अब तिल में से एक सौंधी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब हम देखिए इसको चेक कर लेंगे ऐसे दबा के, अगर ये एकदम बारीक पिस जाए और तेल
छोड़ दे तो तिल फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे भी एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब जो हमने गुड़ को मेल्ट करके रखा हुआ था, पिघाल के रखा हुआ था, उसको छान लेंगे। बिना छान के बनाने से फ्रेंड्स क्या होता है, गुड़ में कभी-कभी कचरा रहता है जो कि डायरेक्ट आपके लड्डू के साथ मुंह में आता है और वो माने पूरे टेस्ट को ख़राब कर सकता है। इसीलिए हम पहले गुड़ को एक बार मेल्ट करके फिर उसको अब हम गुड़ को पका लेंगे।
छान लेंगे।
जब तक गुड़ पक रहा है तब तक मूंगफली के छिलके हम ऐसे हाथ से मसल के इसके छिलकों को अलग कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से इसके छिलके अलग हो जाएंगे। बीच-बीच में एक बार गुड़ को चला दीजिए, नहीं तो गुड़ उबल के बाहर आ जाएगा बर्तन से। देखिए गुड़ काफ़ी थिक हो गया है। अब हम ये जो मूंगफली हमने साफ़ की है इसको थोड़ा सा तोड़ लेंगे, थोड़ा दरदरा कर लेंगे, क्योंकि इतना साबुत मूंगफली रहेगा तो लड्डू बनाते टाइम दिक्कत आ सकती है। तो थोड़ा सा तोड़ लेंगे। आप चाहें तो साबुत भी डाल सकते हैं, मैं थोड़ा हमेशा तोड़ के ही डालती हूँ। ये देखिए गुड़ में परफेक्ट थिकनेस आ गया है। अब हम ये टूटी हुई मूंगफली और तिल डाल के इसे पका लेंगे एक से दो मिनट। अब इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे।
अब इनको गरम गरम ही थोड़ा थोड़ा करके एक बर्तन में निकाल लीजिए। और तिल के लड्डू हमेशा जब तक इसका मिश्रण गर्म है तब तक ही बनता है, ठंडा होने के बाद इसके लड्डू नहीं बनते हैं। तो इसको हम पूरा एक साथ नहीं निकालेंगे, थोड़ा सा एक बर्तन में निकाल लेंगे। और हाथ में घी या पानी लगाकर आप इसके लड्डू बना लेंगे। हल्का सा हाथ में पानी लगा लीजिए या घी लगा लीजिए। ये गर्म है तो थोड़ा सावधानी से बनाइएगा। ये देखिए लड्डू बनकर रेडी है फ्रेंड्स।
दूसरी रेसिपी है चना दाल के लड्डू की रेसिपी। हमने देखिए गुड़ को मेल्ट कर लिया है। अब हम गुड़ को छान लेंगे।
छानने के बाद इसे फिर थोड़ी देर और पकाएंगे और फिर इसमें जो मार्केट में चने मिलते हैं भुने हुए, उन चनों को इसमें डाल देंगे।
चना दाल डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और एक से दो मिनट पका लें। इनका मिश्रण तैयार है। अब फटाफट गरम-गरम रहते ही इनको लड्डू बना लेना है, इसलिए आप एक बर्तन में इन्हें निकाल लें। और हाथ में तेल या घी लगाकर फटाफट इनके लड्डू बना लें, क्योंकि ये ठंडे हो जाएंगे तो लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे, लड्डू का शेप अच्छा नहीं आएगा। चने दाल के लड्डू रेडी हैं फ्रेंड्स। तीसरी रेसिपी है मुरमुरे के लड्डू की। इसके लिए हमें चाहिए 250 ग्राम मुरमुरे और आधा किलो गुड़। एक बर्तन में हम एक चौथाई गिलास पानी डालकर उसमें गुड़ डालकर गुड़ को पिघला लेंगे। गुड़ को पहले तोड़ लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में, जिससे ये जल्दी पिघल जाए। गुड़ पिघलना शुरू हो गया है, ये देखिए। थोड़े समय के बाद गुड़ को चलाते रहिए, जिससे वह बर्तन के तली में ना चिपके।
गुड़ काफ़ी थिक हो गया है, ये देखिए। अब हम चेक कर लेंगे कि हमको जितना गाढ़ा चाहिए गुड़ उतना गाढ़ा हुआ है कि नहीं। उसे चेक करने के लिए हम एक कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लेंगे और अब इस पानी में एक दो ड्रॉप गुड़ की डालेंगे। अगर गुड़ इकट्ठा हो गया है तो गुड़ की कंसिस्टेंसी एकदम करेक्ट है अभी लड्डू बनाने के लिए। और अगर गुड़ गाढ़ा नहीं एक जगह नहीं जम रहा है, फैल रहा है तो गुड़ को अभी और पकाना है। लड्डू बनाने के लिए जितना गाढ़ा चाहिए, अभी गुड़ बिल्कुल वैसा है। पानी में डालने के बाद ये जम जा रहा है, ये देखिए, यानी गुड़ तैयार है। अब हम इसे मुरमुरे में डालकर लड्डू बनाएंगे। एक साथ पूरा गुड़ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। अब अच्छे से मुरमुरे को मिक्स कर लेंगे। इसी चम्मच या करछी को ले लेंगे और उसके पतले वाले साइड से, उल्टे साइड से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा-थोड़ा करके गुड़ डालते जाएंगे। ये देखिए, अब हम थोड़ा सा गुड़ और डालेंगे और अब इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें नीचे का पूरा गुड़ हमने नहीं लिया है। देखिए, मुरमुरे में गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम हाथ में पानी, हल्का सा पानी या घी लगाकर मुरमुरे के लड्डू बनाना शुरू करेंगे। हल्के हाथों से दबाते हुए इसके लड्डू बनाइए और एक दो लड्डू बनाने के बाद फिर हाथ में हल्का सा घी या पानी लगा लीजिए। मुरमुरे के लड्डू रेडी हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास ही जो बेल आइकन का बटन है प्लीज़ उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। उससे मेरे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। Thank you friends.